हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट मैथ्स के वीक नंबर थर्टीन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है PATTERNS। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है कंप्लीट द पैटर्न। पैटर्न को कंप्लीट करिए। बच्चों, यहाँ पर देखते हैं फर्स्ट, पहले कौन सी आकृति है बच्चों? यहाँ पर सर्कल शेप है, उसके बाद स्क्वायर शेप है, फिर से कौन सी शेप है? सर्कल, उसके बाद फिर से स्क्वायर शेप है, फिर से बच्चों कौन सी शेप है? सर्कल। तो सर्कल के बाद कौन सी शेप आएगी? स्क्वायर। इट मीन्स यहाँ पर स्क्वायर ड्रॉ करेंगे। स्क्वायर के बाद बच्चों कौन सी आएगी? सर्कल। तो यहाँ पर सर्कल ड्रॉ करेंगे। अब है बच्चों नेक्स्ट, ये है बच्चों हेक्सागन। ये बच्चों हॉरिजेंटल है, उसके बाद वर्टिकल है, फिर से कैसा है? हॉरिजेंटल, फिर से कैसा आएगा? वर्टिकल। अब बच्चों नेक्स्ट जो पैटर्न होगा वो कौन सा होगा? हॉरिजेंटल। तो यहाँ पर हेक्सागन जो बनाएंगे आप हॉरिजेंटल बनाएंगे, उसके बाद फिर से वर्टिकल बनाएंगे। अब बच्चों यहाँ पर ट्रायंगल्स हैं, तो बच्चों ये ट्रायंगल जो है इसकी जो ये साइड है ऊपर की साइड है, उसके बाद जो दो ट्रायंगल हैं ये नीचे की तरफ बने हुए हैं इस तरीके से। उसके बाद फिर से बच्चों यही पिंक कलर में ऊपर की तरफ ड्रॉ है। उसके बाद फिर से बच्चों ये पर्पल कलर के टू ट्रायंगल नीचे की साइड से ड्रॉ किए गए हैं। तो बच्चों नेक्स्ट जो पैटर्न होगा वो कौन सा आएगा? ऊपर की साइड से बनाएंगे। उसके बाद फिर से बच्चों डाउन साइड का ट्रायंगल बनाएंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है ये है सर्कल शेप। फर्स्ट जो है ये बड़ी शेप है, उसके बाद फिर से स्मॉल शेप है सर्कल की, उसके बाद फिर से बड़ी शेप है सर्कल की, देन फिर से ये छोटी है, उसके बाद फिर से बड़ी है, उसके बाद फिर से छोटी शेप है। तो बच्चों नेक्स्ट जो पैटर्न होगा वो कौन सा होगा? यहाँ पर बच्चों बड़ी शेप बनाएंगे सर्कल की, उसके बाद कौन सी है बच्चों यहाँ पर स्मॉल शेप बनाएंगे सर्कल की। अब है question number two, fill in the blanks to continue the pattern. बच्चों यहाँ पर पैटर्न को कंप्लीट करना है, कंटिन्यू करना है। पहले बच्चों यहाँ पर स्टार है, सबसे पहले देखेंगे ये जो बॉक्स है ये खाली है। यहाँ पर स्टार के बाद बच्चों ये वाली शेप है, यहाँ पर बच्चों यही शेप इधर की साइड है, फिर उसके बीच में क्या है बच्चों? स्टार है, फिर से यही शेप है। तो बच्चों इन दोनों शेप के बीच में कौन सी शेप है? स्टार की। तो बच्चों यहाँ पर कौन सी शेप आएगी? स्टार बनाएंगे यहाँ पर। अब नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर हार्ट है, उसके बाद टू प्लस हैं, उसके बाद फिर से हार्ट है, फिर से प्लस है। तो हार्ट के बाद कितने प्लस हैं? इट मीन्स इस खाली बॉक्स में हम प्लस बनाएंगे। नेक्स्ट बच्चों ये जो बॉक्स है ये खाली है, यहाँ पर स्क्वायर शेप है, उसके बाद टू सर्कल शेप्स हैं, उसके बाद फिर से टू स्क्वायर शेप्स हैं। तो बच्चों यहाँ पर क्या आएगा? यहाँ पर बनाएंगे हम स्क्वायर। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर प्लस की शेप है, उसके बाद ये वाली शेप है, फिर बच्चों ये है, उसके बाद फिर से प्लस की शेप है, यानी कि टू शेप्स के बाद फिर से प्लस की है। प्लस के बाद क्या है बच्चों? ये वाली ब्लू शेप है। ब्लू के बाद बच्चों कौन सी शेप है? ऑरेंज शेप। तो यहाँ पर कौन सी शेप आएगी? ऑरेंज। तो यहाँ पर इस शेप को बनाएंगे।
अब है बच्चों question number three, complete the pattern. बच्चों यहाँ पर लाइंस का पैटर्न को कंप्लीट करना है। तो पहले बच्चों यहाँ तक आप समझेंगे, फर्स्ट जो है वर्टिकल लाइंस हैं, उसके बाद हॉरिजेंटल, उसके बाद फिर से वर्टिकल है, देन हॉरिजेंटल। इट मीन्स एक बार वर्टिकल और एक बार हॉरिजेंटल। अब बच्चे यहाँ पर वर्टिकल हैं तो इसके नीचे सेम नहीं आएंगी, यहाँ पर बनाएंगे हॉरिजेंटल। तो यहाँ पर हॉरिजेंटल है, उसके बाद फिर से वर्टिकल है, फिर हॉरिजेंटल और फिर से वर्टिकल। तो बच्चों अब इसके नीचे कौन सी पैटर्न आएगा, यहाँ पर बच्चों वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करेंगे, उसके बाद हॉरिजेंटल, फिर से वर्टिकल, यहाँ पर हॉरिजेंटल। अब यहाँ पर वर्टिकल है तो नीचे कौन सी लाइंस ड्रॉ होंगी, हॉरिजेंटल। तो यहाँ पर हॉरिजेंटल लाइंस ड्रॉ करेंगे, यहाँ पर वर्टिकल, यहाँ पर हॉरिजेंटल, फिर से यहाँ पर वर्टिकल लाइंस। अब है बच्चों question number four, draw the picture that comes next in each growing pattern. बच्चों यहाँ पर उस पिक्चर को ड्रॉ करना है कि किस तरीके से जो पैटर्न है ग्रो हो रहे हैं, तो आगे किस तरीके से बनाना है। तो बच्चों यहाँ पर फर्स्ट जो है ये कैटरपिलर है। तो बच्चों यहाँ पर कैटरपिलर का फेस है और वन राउंड है इसकी शेप का। उसके बाद सेकंड पैटर्न में, में बच्चों थ्री राउंड शेप है। थर्ड पैटर्न में बच्चों कितने हैं, फाइव। इट मीन्स हर बार कितनी प्लस हुई हैं बच्चों, वन में टू प्लस हुई हैं, थ्री हो गई। अब थ्री में हम कितनी प्लस करेंगे, टू, तो यहाँ पर फाइव हो गई। अब ने अब नेक्स्ट जो पैटर्न होगा हम बच्चों फाइव में टू प्लस करके ड्रॉ करेंगे, इट मीन्स सेवन। तो बच्चों फेस बनाएंगे और उसके बाद सेवन जो है सर्कल शेप बनाएंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है, इस ट्री पर कितने ट्रायंगल हैं, वन। सेकंड में टू ट्रायंगल हैं। थर्ड पैटर्न में बच्चों तीन ट्रायंगल हैं, तो यहाँ पर कितने आएंगे ट्रायंगल, फोर। तो यहाँ पर फोर ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे इस ट्री पर। नेक्स्ट है बच्चों ट्रेन। फर्स्ट है बच्चों ट्रेन का ये इंजन है, उसके बाद टू इसमें डब्बे हैं, उसके बाद फोर डब्बे हैं, इट मीन्स टू प्लस कर दिए। तो बच्चों नेक्स्ट पैटर्न में कितने डब्बे होंगे, सिक्स होंगे, टू फोर सिक्स। तो बच्चों आप इस तरीके से ड्रॉ करेंगे। अब बच्चों नेक्स्ट है, ये वन फ्लोर की बिल्डिंग है, ये बच्चों टू फ्लोर की है, इसमें बच्चों थ्री हैं, तो नेक्स्ट कितने होंगे, four floor. Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.